सबसे पहले तो मेरी अपील होगी कि जो जो पक्ष उसमें हैं सभी लोग कानू वेस्था बनी रहे उसी दिशा में काम करें जो घटना हुई है वो दुखद है और किस कारण हुई है प्रसासन, साशन और हमारे प्रेस के साथी आप सब जानते हैं सरकार को न्याय करना चीए एक चौकिंग चार्ज या वहाँ पर मौके पे कोई और छोटा अदिकारी हट जाए उससे कानू वस्ता नहीं समलेगी जिस समय ये प्रसासन निकलने का काम शुरू हुआ कम से कम प्रसासन को इस बात का ध्यान रखना चीए था कि जो प्रसासन निकलना है उसका रूट क्या है रूट पे पूरी सुरक्षा है के नहीं है पर्याप पुलिस है के नहीं है और उसके साथ साथ उन लाओडी स्पीकर्स पे क्या बजाये जा रहा है अगर ये बात मैं कहूँ तो हो सकता है सरकार कुछ और बात कहे लेकिन कम से कम पर सासन को ये ध्यान रखना चीए था कि आखिरकार क्या बजा रहे हैं क्या किसी को अपमानित कर रहे हैं तो ये पूरी जिम्मेदारी सासन की थी, सरकार की थी, सासन की चूक की वज़े से इतनी बड़ी घटना हुई, केवल वहराईश में नहीं, इसी तरह सदियों पुराना, कई सो वर्ष पुराना मेला लगता है, बनारस राम नगर में, परियाद पुलिस नहोने की बज़े से, परियाद सुरश्चा के इंतजाम ना करने की बज़े से, बहुत से लोगों को अपमाने थोना पड़ा, और लाठी चली, बहुत से लोगों को चोट आई है, इधर आप उत्तपदेस में देख रहे होगे, कि भारती जंता पार्टी के लोग मनमानी कर रहे हैं, लखीमपुर में किस ने नहीं देखा, कि बिधाई के जाबड मारा गया, और फिर क्या कारबाई हुई, क्या कारबाई हुई सोची आप, अगर वो F.I.R. लिखाना चाहते हैं, तो F.I.R. नहीं दर्ज होगी, क्या इड्मिर्सेशन को सो मोटो ले पर्चे चीने गए, उससे पहले भी समाजवादियों पर इन्होंने लाठी चलाई है, समाजवादियों को अपमानित किया, समाजवादी पार्डी को अलग तरीके से नजर से देखते हैं, तो क्या हुआ के जलादियों तमाशा नहीं देख रहे थे, अब तो उन्हीं के बि की राजनीत है, जिसकी वज़े से ये जानबुच करके करा रहे हैं, कभी किसी के खिलाफ स्ट्रेटमेंट दिलवा देना, कभी टीवी चैनलों पर जगड़ा करा देना, ये इनकी सोची समझी चाल है, मैं जनता से अपील करूँगा, कि भारते जिनता पार्डी की चाल समझ ये नफरत या जगड़ा करा के ही समाज को बांट करके अपने राध्य ते गलाब लेना चाहते हैं,